नमस्कार दोस्तों मेरा नाम सजन कुमार है और आज हम बात करेंगे UV marble sheets के बारे में। दोस्तों UV marble sheets को अलग अलग नाम से मार्केट में जाना जाता है। UV marble sheet, PVC sheets, faux marble, artificial marble, उसके बहुत सारे नाम हैं। आज मैं आपके सारे के सारे कंफ्यूजन दूर कर दूंगा और आपको बताऊंगा एक्चुअल में UV marble sheets होती क्या है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। वीडियो में दिखाया गया प्रोडक्ट अगर आपको पसंद आता है तो आप इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। इस वीडियो के दौरान आपकी स्क्रीन पर एक या दो कूपन कोड स्क्रीन पर डिस्प्ले होंगे, जिनका इस्तेमाल करके आप 10% से लेकर 60% तक का डिस्काउंट बेनिफिट ले सकते हैं। यहाँ मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा, ये कूपन लिमिटेड समय के लिए ही अवेलेबल है और आप इनका सिर्फ एक बार ही इस्तेमाल कर सकते हैं। अब वापस चलते हैं अपनी वीडियो पर। अब हम बात करेंगे यूवी मार्बल की हिस्ट्री के बारे में। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा UV marble sheet पिछले 4-5 सालों से मार्केट में अवेलेबल है। सबसे पहले इसका मैन्युफैक्चरिंग चाइना में होता था। काफी सारे इंडियंस ने चाइना से इसको बहुत बड़ी मात्रा में इंपोर्ट भी किया है। लेकिन अब अच्छी बात यह है कि इंडिया में भी 4 से 5 लोकेशंस पर इसका मैन्युफैक्चरिंग होना स्टार्ट हो गया है। यहाँ मैं आपको यह भी बताना चाहूंगा, Sehrawat Brothers में हमारे पास इसके 50 डिजाइन अवेलेबल है। आप चाहें तो यहाँ से भी इन प्रोडक्ट्स को परचेज कर सकते हैं। साथ ही मैं यहाँ आपको ये भी रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि आप किसी इंपोर्टर से ना लेकर के भारत में बनी हुई UV marble sheets का ही इस्तेमाल करें। इससे आप एक तरीके से अपने देश की सेवा कर रहे होते हैं। अब बात करते हैं आखिर UV marble sheets होती क्या है। तो दोस्तों मैं बताना चाहूंगा UV marble sheets कुछ सनमाइका जैसी ही होती है। आपने सनमाइका का अपने घरों में जरूर इस्तेमाल किया होगा। सनमाइका को हम अपने फर्नीचर में इस्तेमाल करते हैं। UV marble sheets तकरीबन 3 से 4 mm की होती है, जबकि सनमाइका 1 mm से भी कम मोटा होता है और सनमाइका पानी वगैरह से खराब हो जाता है। जैसे हम PVC board and WPC board बनाते हैं, उसी तरीके से UV marble sheet भी बनाई जाती है। अब बात करते हैं UV marble sheet का इस्तेमाल हम कहां कहां कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगा UV marble sheet का इस्तेमाल हम अनेकों अनेक जगह पर कर सकते हैं। जैसे हम इसका इस्तेमाल अपने किचन में कर सकते हैं, बेडरूम में कर सकते हैं, बाथरूम में कर सकते हैं, फर्नीचर में कर सकते हैं, ऑफिस में कर सकते हैं। इससे हम चार्ट काउंटर्स भी बना सकते हैं और अनेकों अनेक जगह है जहां आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा UV marble sheets के अंदर हम बहुत सुंदर जालियां कट कर सकते हैं। देखिए कितनी सुंदर जाली बनी है, इसमें आपको पेंट करने की आवश्यकता नहीं है और बहुत जल्दी तैयार होती है। इसका इस्तेमाल अपने सीलिंग्स में या किसी और वॉल पे भी कर सकते हैं। तो आप UV marble sheets को अपने हिसाब से अनेकों अनेक जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं ड्यूरेबिलिटी एंड डिजाइन की। तो दोस्तों यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगा UV marble sheet में हमें आज तक किसी भी तरह की कोई कंप्लेंट नहीं मिली है। इससे यह साबित होता है कि ये पूरी तरीके से ड्यूरेबल है। इसका जहां भी इस्तेमाल किया गया है वहां ये अपने काम को अच्छे से कर रही है। तो दोस्तों आप समझ ही गए होंगे ये 100% ड्यूरेबल है। अब बात करते हैं डिजाइन की। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा Sehrawat Brothers में इसके हमारे पास 50 से अधिक डिजाइन अवेलेबल हैं। ये वो स्टैंडर्ड डिजाइन है जो रेडीली अवेलेबल होते हैं। अगर आपका कोई स्पेसिफिक डिजाइन है तो उसको भी हम क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा अगर आपका कोई बल्क ऑर्डर है तो हम आपके लिए किसी डिजाइन को कस्टमाइज भी कर सकते हैं। जैसे सीट का स्टैंड साइज 8 फीट बाय 4 फीट है तो हम आपके लिए सीट को 4 feet by 4 feet, 6 feet by 4 feet, 8 feet by 4 feet, 10 feet by 4 feet या 12 फीट बाय 4 फीट इस तरीके से भी कस्टमाइज कर सकते हैं। हम आपके लिए कोई नया डिजाइन भी क्रिएट कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस सीट का आपको क्या बेनिफिट है और क्या नुकसान है। तो यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगा इस सीट का आपको बेनिफिट ये है कि जहां भी आप इसको लगाएंगे इसके बाद आपको उस जगह को भी पेंट करने की आवश्यकता नहीं है। ये सालों साल खराब नहीं होती है, इसलिए ये अपने स्वरूप में जैसे आपने लगाया था हमेशा वैसी ही रहती है। इससे आपका काम जल्दी खत्म होता है। जहां आपको व्हाइट वॉश या पेंट कराने में अपने घर में 4 से 6 महीने का समय लगता है, वहां आप इससे अपने काम को 1 से 2 दिन में करके खत्म कर सकते हैं। तो कम पैसों में आपका काम जल्दी से खत्म हो जाता है। अब इसके नुकसान के बारे में बात करते हैं तो इसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि आप इसको एक्सटीरियर में यूज नहीं कर सकते हैं, क्योंकि धूप से बहुत जल्दी खराब हो जाती है। इसका इस्तेमाल आप अपने फ्लोर पे नहीं कर सकते हैं। यह शीट बहुत ज्यादा शाइन करती है, इसीलिए यह उन लोगों के लिए नहीं है जिन्हें बहुत ज्यादा चमक दमक पसंद नहीं है। UV marble sheets को लेकर के अभी भी आपके मन में कोई सवाल है तो आप प्लीज मुझे कमेंट कीजिएगा। अगले वीडियो में हम बात करेंगे मेम्ब्रेन डोर्स के बारे में। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।